आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आने वाली दशहरा और दिवाली के टाइम पर काफ़ी लोग ट्रेन में सफ़र करते हैं और काफ़ी लोगों को कंफर्म टिकट मिलना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है और काफ़ी लोग जो है तो जनरल टिकट निकाल कर भी ट्रेन में सफ़र करते हैं, लेकिन रश होने की वजह से सही से वो लोग भी ट्रैवल नहीं कर पाते हैं। इसी बात को देखते हुए सेंट्रल जोन के मुंबई और पूना डिवीजन ने आठ special train चलाने की घोषणा की है। कौन से रूट पर यह आठ स्पेशल एक्सप्रेस चलाई जाएगी तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस लिस्ट में पहले नंबर पर है ट्रेन नंबर 01175 Pune से Sawantwadi Road के दरमियान में चलाई जाएगी दिवाली स्पेशल एक्सप्रेस। ये ट्रेन हर मंगलवार को सुबह में नौ बजकर पैंतीस मिनट को पूना जंक्शन रेलवे स्टेशन से रवाना होगी। Lonavala, Kalyan junction, Panvel, Roha, Khed, Chiplun, Sangameshwar, Ratnagiri, Rajapur, Kankavali, Sindhudurg, Kudal के रास्ते ये train Sawantwadi road railway station रात में दस बजकर पैंतीस मिनट को पहुंच जाएगी। ये ट्रेन 22 अक्टूबर 2024 से 12 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। वापसी में अगर इसके शेड्यूल की बात की जाए तो वापसी में इसका ट्रेन नंबर होगा 01176 Sawantwadi road Pune junction Diwali special express. ये ट्रेन हर बुधवार को रात में ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट को Sawantwadi Road रेलवे स्टेशन से रवाना होगी। कुदल, Sindhudurg, Kankavali, राजापुर, Ratnagiri, संगमेश्वर, Chiplun, Khed, Roha, Panvel, Kalyan, Lonavala के रास्ते ये train Poona junction railway station दूसरे दिन दोपहर में बारह बजकर पंद्रह मिनट को पहुंच जाएगी। ये ट्रेन 23 अक्टूबर 2024 से तो 12 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। बिना देरी करे बात करते हैं अगली स्पेशल एक्सप्रेस के बारे में। तो इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर है ट्रेन नंबर 01209 नागपुर से पूना जंक्शन के दरमियान में चलाई जाएगी दिवाली festival special एक्सप्रेस। यह ट्रेन हर शनिवार को रात में सात बजकर चालीस मिनट को नागपुर जंक्शन रेलवे स्टेशन से रवाना होगी। Wardha, Dhamangaon, Badnera, Akola, Shegaon, Malkapur, Bhusawal junction, Manmad junction, Kopargaon, Belapur, Ahmednagar junction, down chord line के रास्ते ये train Poona junction railway station दूसरे दिन सुबह में ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट को पहुंच जाएगी। ये ट्रेन 26 अक्टूबर 2024 से तो 9 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। वापसी में अगर इसके शेड्यूल की बात की जाए तो वापसी में इसका ट्रेन नंबर होगा 01210 Pune जंक्शन से नागपुर जंक्शन के दरमियान में चलाई जाएगी दिवाली फेस्टिवल एक्सप्रेस। ये ट्रेन हर रविवार को दोपहर में तीन बजकर पचास मिनट को रवाना होगी पूना जंक्शन रेलवे स्टेशन से। Down chord line, Ahmednagar junction, Belapur, Kopargaon, Manmad junction, Bhusawal junction, Malkapur, Shegaon, Akola junction, Dhamangaon, Wardha के रास्ते ये ट्रेन दूसरे दिन नागपुर जंक्शन रेलवे स्टेशन में अर्ली मॉर्निंग छः बजकर तीस मिनट को पहुंच जाएगी। ये ट्रेन 27 अक्टूबर 2024 से तो 10 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। चलिए बढ़ते आगे और बात करते हैं अगली स्पेशल एक्सप्रेस के बारे में। तो इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर है train number 01417 Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminal से कोल्हापुर के दरमियान में चलाई जाएगी Diwali festival special express. ये ट्रेन हर मंगलवार को दोपहर में दो बजकर तीस मिनट को Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus railway station से रवाना होगी। Kalyan, Lonavala, Pune, Londa junction, Satara, Karad, Sangli, Miraj junction होते हुए Kolhapur railway station early morning चार बजकर बीस मिनट को पहुंच जाएगी। ये ट्रेन 24 अक्टूबर 2024 से तो 14 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। वापसी में अगर इसके शेड्यूल की बात की जाए तो वापसी में इसका ट्रेन नंबर होगा zero one four one eight Kolhapur Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminal Diwali festival special express. ये ट्रेन हर बुधवार को रात में 10 बजे रवाना होगी कोल्हापुर रेलवे स्टेशन से। Miraj junction, Sangli, Karad, Satara, Londa junction, Pune junction, Lonavala, Kalyan के रास्ते ये train Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminal दूसरे दिन दोपहर में एक बजकर तीस मिनट को पहुंच जाएगी। ये ट्रेन 23 अक्टूबर 2024 से 13 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। चलिए बढ़ते आगे और बात करते हैं अगली स्पेशल एक्सप्रेस के बारे में। तो इस लिस्ट में चौथे नंबर पर है train number zero one one zero five Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus Latur Diwali special express. ये ट्रेन हर शुक्रवार को रात में बारह बजकर तीस मिनट को Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus railway station से रवाना होगी। Dadar, Thana, Kalyan, Lonavala, Poona junction, Daund, Kurduwadi, Osmanabad, Harangul के रास्ते ये ट्रेन दूसरे दिन मॉर्निंग में ग्यारह बजकर चालीस मिनट को लातूर रेलवे स्टेशन में पहुंच जाएगी। ये ट्रेन 18 अक्टूबर 2024 से तो 8 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। वापसी में अगर इसके शेड्यूल की बात की जाए तो वापसी में इसका ट्रेन नंबर होगा zero double one zero six Latur Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus Diwali special express. ये ट्रेन हर शुक्रवार को शाम में चार बजकर तीस मिनट को लातूर रेलवे स्टेशन से रवाना होगी। Harangul, Osmanabad, Kurduwadi, Daund, Poona junction, Lonavala, Kalyan junction, Thana, Dadar के रास्ते ये ट्रेन दूसरे दिन Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus railway station early morning चार बजकर दस मिनट को पहुंच जाएगी। ये ट्रेन 18 अक्टूबर 2024 से तो 8 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। चलिए बढ़ते आगे और बात करते हैं अगली स्पेशल एक्सप्रेस के बारे में। तो इस लिस्ट में पांचवें नंबर पर है train number zero one zero six seven Mumbai Lokmanya Tilak terminus Karimnagar Diwali special express. ये ट्रेन हर मंगलवार को दोपहर में तीन बजकर तीस मिनट को Mumbai Lokmanya Tilak terminus railway station से रवाना होगी। Thana, Kalyan junction, Igatpuri, Nashik road, Manmad junction, Aurangabad, Jalna, Partur, Selu, Parbhani junction, Purna junction, Hazur Sahib, Nanded, Mudkhed junction, Nizamabad के रास्ते ये ट्रेन दूसरे दिन मॉर्निंग में आठ बजकर तीस मिनट को करीमनगर रेलवे स्टेशन पहुंच जाएगी। ये ट्रेन उनतीस अक्टूबर 2024 से तो 5 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। वापसी में अगर इसके शेड्यूल की बात की जाए तो वापसी में इसका ट्रेन नंबर होगा zero one zero six eight Karimnagar Mumbai Lokmanya Tilak terminus Diwali festival special express. ये ट्रेन हर बुधवार को रात में सात बजकर पाँच मिनट को करीमनगर रेलवे स्टेशन से रवाना होगी।
Nizamabad junction, Mudkhed junction, Hazur Sahib, Nanded, Purna junction, Parbhani junction, Selu, Partur, Jalna, Aurangabad, Manmad junction, Nashik road, Igatpuri, Kalyan, Thana के रास्ते ये ट्रेन दूसरे दिन आफ्टरनून में एक बजकर चालीस मिनट को Mumbai Lokmanya Tilak terminus railway station पहुंच जाएगी। ये ट्रेन 30 अक्टूबर 2024 से तो 6 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। चलिए बात करते हैं अगली स्पेशल एक्सप्रेस के बारे में। तो इस लिस्ट में छठवें नंबर पर है train number 01179 Mumbai Lokmanya Tilak terminal Sawantwadi Diwali special express. ये ट्रेन हर शुक्रवार को सुबह में आठ बजकर बीस मिनट को Mumbai Lokmanya Tilak terminus railway station से रवाना होगी। Thana, Panvel, Roha, Mangaon, Khed, Chiplun, Sangameshwar, Ratnagiri, Rajapur, Vaibhavwadi, Nandgaon, Kankavali, Sindhudurg, Kudal के रास्ते ये ट्रेन रात में नौ बजकर शून्य मिनट को Sawantwadi Road रेलवे स्टेशन पहुंच जाएगी। ये ट्रेन 18 अक्टूबर 2024 से तो 8 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। वापसी में अगर इसके शेड्यूल की बात की जाए तो वापसी में इसका ट्रेन नंबर होगा zero one one eight zero Sawantwadi Mumbai Lokmanya Tilak terminus Diwali special express. ये ट्रेन हर शुक्रवार को रात में दस बजकर शून्य मिनट को Sawantwadi Road रेलवे स्टेशन से रवाना होगी। कुदल, Sindhudurg, Kankavali, नांदगांव, वैभववाड़ी, राजापुर, Ratnagiri, संगमेश्वर, Chiplun, Khed, मानगांव, Panvel, थाना के रास्ते ये ट्रेन दूसरे दिन मॉर्निंग में दस बजकर चालीस मिनट को Mumbai Lokmanya Tilak terminus railway station पहुंच जाएगी। ये ट्रेन 18 अक्टूबर 2024 से तो 8 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। चलिए बात करते हैं अगली स्पेशल एक्सप्रेस के बारे में। तो इस लिस्ट में सातवें नंबर पर है train number zero one four zero nine Pune Jodhpur Diwali special express. ये ट्रेन हर सोमवार को रात में सात बजकर तीस मिनट को पूना जंक्शन रेलवे स्टेशन से रवाना होगी। Lonavala, Kalyan junction, Vasai road, Palghar, Vapi, Valsad, Surat, Ankleshwar, Vadodara junction, Ahmedabad junction, Abu road होते हुए ये ट्रेन जोधपुर रेलवे स्टेशन दूसरे दिन शाम में पाँच बजकर पंद्रह मिनट को पहुंच जाएगी। ये ट्रेन 28 अक्टूबर 2024 से तो 4 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। वापसी में अगर इसके शेड्यूल की बात की जाए तो वापसी में इसका ट्रेन नंबर होगा zero one four one zero Jodhpur Pune Diwali special express. ये ट्रेन हर मंगलवार को रात में दस बजकर शून्य मिनट को जोधपुर रेलवे स्टेशन से रवाना होगी। Abu road, Ahmedabad junction, Vadodara junction, Surat, Valsad, Vapi, Palghar, Vasai road, Kalyan, Lonavala के रास्ते ये ट्रेन दूसरे दिन पूना जंक्शन रेलवे स्टेशन रात में ग्यारह बजकर तीस मिनट को पहुंच जाएगी। ये ट्रेन उनतीस अक्टूबर 2024 से तो 5 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। चलिए बात करते हैं अगली स्पेशल एक्सप्रेस के बारे में। तो इस लिस्ट में सबसे आखिर में और आठवें नंबर पर है train number zero one four double three Poona junction से द्वारका बालाजी के दरमियान में चलाई जाएगी दिवाली स्पेशल एक्सप्रेस। ये ट्रेन हर बुधवार को सुबह में नौ बजकर पैंतालीस मिनट को पूना जंक्शन रेलवे स्टेशन से रवाना होगी। Kalyan, Vasai road, Palghar, Vapi, Valsad, Surat, Vadodara junction, Ratlam junction, Kota junction, Durgapura, जयपुर के रास्ते ये train Dwarka Balaji railway station दूसरे दिन मॉर्निंग में आठ बजकर चालीस मिनट को पहुंच जाएगी। ये ट्रेन 30 अक्टूबर 2024 से 6 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। वापसी में अगर इसके शेड्यूल की बात की जाए तो वापसी में इसका ट्रेन नंबर होगा zero one four three four Dwarka Balaji Pune Diwali special express. ये ट्रेन हर गुरुवार को मॉर्निंग में दस बजकर तीस मिनट को द्वारका बालाजी रेलवे स्टेशन से रवाना होगी। Jodhpur, Durgapura, Kota junction, Ratlam junction, Vadodara junction, Surat, Valsad, Vapi, Palghar, Vasai road, Kalyan, Lonavala के रास्ते ये train Poona junction railway station दूसरे दिन सुबह में नौ बजकर तीस मिनट को पहुंच जाएगी। ये ट्रेन 31 अक्टूबर 2024 से 7 नवंबर 2024 के दरमियान में चलाई जाएगी। तो ये थी आप लोग के लिए सेंट्रल जोन के मुंबई और पूना डिवीजन ने आठ special train चलाने की घोषणा की है दिवाली फेस्टिवल में, उसको लेकर इन्फॉर्मेशन। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल Junaid Vlogs को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। आपके लाइक और सब्सक्राइब करने से मुझे और मोटिवेशन मिलता है न्यू वीडियोस बनाने का। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।